नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे ब्रह्मचर्य का प्रभाव कितने दिनों में दिखता है। बहुत सारे नौजवान कमेंट करते हैं कि हमने पाँच साल, छह साल से ब्रह्मचर्य नाश किया है, ऐसे में हमें लाभ क्या मिल सकते हैं ब्रह्मचर्य के, और अगर मिलेंगे भी तो कितने दिनों में मिलेंगे? ये सारे सवालों के जवाब आज आपको मिलेंगे इसी वीडियो में। जिस दिन वो इंसान पाँचों इंद्रियों पर काबू पालेगा और ब्रह्मचर्य का पालन करेगा, उसी दिन से उसे ब्रह्मचर्य के लाभ मिलने शुरू हो जाएँगे। ब्रह्मचर्य का पालन करते वक्त अपनी इंद्रियों पर काबू पाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे में कोई इंसान ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए उल्टा सीधा सुनता है या संगति गलत है तो वो इंसान भी ज़्यादा दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन नहीं कर सकता और उसको लाभ नहीं मिलेंगे ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए, क्योंकि उस इंसान की संगति ही सही नहीं है। अगर वो सारा दिन अश्लीलता भरी चीजों से घिरा रहता है तो उसको कभी लाभ नहीं मिलेगा ब्रह्मचर्य पालन करने का। लेकिन जो इंसान पूरी निष्ठा के साथ, श्रद्धा के साथ ब्रह्मचर्य का पालन करता है, उस इंसान को लाभ मिलने शुरू हो जाएँगे उसी दिन से, जिस दिन से उसने संकल्प लिया है कि हाँ मैं अखंड ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा आज से। आपके मन में और एक सवाल होगा कि ब्रह्मचर्य का पालन करने के बाद आपको कैसे कैसे फायदे मिलते हैं। कुछ ब्रह्मचारियों के मन में ये भी सवाल होगा कि ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए उन्हें कैसे कैसे लाभ मिलेंगे। देखिए, लाभ तो अनगिनत मिलेगा आपको, इसके बारे में हम फिर कभी चर्चा करेंगे, लेकिन आपको कितने दिनों में लाभ मिलेगा? देखो, अगर आप सही मायने में चाहते हो ब्रह्मचर्य का लाभ देखना, तो आपको पूरी शिद्दत और ईमानदारी के साथ ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा। अपने आप को टाइम दें और ऐसा नहीं सोचना है कि जोश जोश में ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा, अगर लाभ नहीं मिले तो मुझे ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करना। देखिए, जब इंसान मेहनत करता है तो उसको फल तुरंत से नहीं मिलता। उस फल को पाने के लिए भी उसे पेशेंस बनाए रखना होता है, संयम के साथ काम करते रहना होता है। ऐसे में अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हो, एक हफ्ते ब्रह्मचर्य का पालन करने से कुछ भी नहीं होता दोस्त। हमारे चैनल पर बहुत सारे ऐसे युवा हैं जो कमेंट करते हैं कि ब्रह्मचर्य पालन करने के बाद उनकी इंद्रियों पर काबू पाना अपने आप शुरू हो जाता है। धीरे धीरे करके स्त्रियों के प्रति मान सम्मान बढ़ने लगता है, उनको गलत नजर से देखना वो बंद करता है, नजरिया सही हो जाता है। ऐसा करते करते ब्रह्मचर्य का पालन करने से धीरे धीरे इंसान में ऐसे ऐसे बदलाव आते हैं जो वो खुद हैरान हो जाता है देखकर, पूरा का पूरा चरित्र बदल जाता है। ब्रह्मचर्य का अर्थ ये नहीं होता कि अपनी ऊर्जा को बचा कर रखना, उसका इस्तेमाल करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। इसलिए मैं कह रहा हूँ, परिश्रम करो, मेहनत करो, अपने ऊपर काम करो और फिर जाकर आपको ब्रह्मचर्य का असर देखने को मिलता है। देखिए, अगर आप भी ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहते हैं तो होश में रखकर, पूरी ईमानदारी के साथ और पूरा दिमाग लगाकर ब्रह्मचर्य का पालन करें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी और ने ब्रह्मचर्य का पालन कर लिया और उसको फायदे मिलने लग गए तो आपने भी स्टार्ट कर दिया ब्रह्मचर्य का पालन। आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए और पैशन होना चाहिए ब्रह्मचर्य को लेकर, और ऐसा करके ही आप अखंड ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हो। जिस दिन से आपने सात्विक आहार लेना स्टार्ट कर दिया, जिस दिन से आपने अपनी वाणी को सही कर लिया, जिस दिन से आपने अपनी संगति को सही कर लिया, जिस दिन से आपने हर एक महिला को इज्जत और मान सम्मान के साथ देखना शुरू कर दिया, उस दिन से आपको ब्रह्मचर्य के लाभ मिलने लगेंगे। आशा करता हूं कि आपको अपना जवाब मिल गया होगा। आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।